हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे पता करें कि हमारी जो फीमेल्स है या कोई भी महिला है वो प्रेग्नेंट हुई है या नहीं हुई है। अगर मान लो कोई महिला गर्भधारण कर लेती है तो उसको कौन कौन से लक्षण आने लगते हैं, हम कैसे पता लगा सकते हैं, कौन से टेस्ट करवा सकते हैं, पीरियड मिस होने के कितने दिन के बाद हमें जांच करनी चाहिए, और अगर महिला प्रेग्नेंट हो जाती है तो उसे कौन से लक्षण दिखाई देते हैं जिससे कि हम ये समझ पाए कि आ, क्या हमारी जो पार्टनर है वो प्रेग्नेंट हो गई है या नहीं हुई। इसी के बारे में वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। तो आइए हम बात करते हैं कि प्रेगनेंसी के लक्षण क्या होते हैं और ये हमें कब दिखाई देने लगते हैं। तो देखिए, प्रेगनेंसी के तो बहुत सारे लक्षण रहते हैं, हर महिला को थोड़े अलग-अलग लक्षण आ सकते हैं, पर जो कॉमन सिम्टम्स होते हैं उसके बारे में तो हम बात करेंगे ही, और हम कैसे पता लगाए कि हमारी जो पेशेंट है प्रेग्नेंट है या नहीं है। तो सबसे पहले तो हमको पीरियड मिस होने का इंतजार करना है। मान लीजिए कि लास्ट मंथ पीरियड आया था आपका, उसके बाद में आपने रिलेशन बनाया है और रिलेशन आपका पीरियड के 10वें दिन से लेकर के 18 दिन के बीच में हुआ है, तो वहां पे प्रेग्नेंट होने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं। तो आप लोगों को सबसे पहले तो ये पता लगाना है कि जो आपका रिलेशन हुआ है क्या पीरियड के 10वें दिन से 18 दिन के बीच में हुआ है, तो अगर हुआ है तो प्रेग्नेंट होने के चांसेस 95% होते हैं। दूसरा लक्षण आता है कि हमारा पीरियड लेट हो गया है या पीरियड मिस हो गया है। अगर मान लो पीरियड मिस हो गया है और आपने पीरियड मिस होने से पहले रिलेशन बनाया है तो काफी ज्यादा चांसेस है कि आपका जो पीरियड मिस हुआ है वो प्रेगनेंसी की वजह से हुआ है। अब पीरियड मिस हो गया है तो पीरियड मिस होने के कितने दिन बाद हम जांच करेंगे, कौन सी जांच करना है, तो पीरियड मिस होने के 5 दिन बाद आप प्रेगनेंसी टेस्ट कर लीजिए। प्रेगनेंसी टेस्ट कैसे किया जाता है, तो आप प्रेगा न्यूज या आइकॉन या बहुत सारी कंपनी की प्रेगनेंसी टेस्ट कार्ड अवेलेबल रहती है, उसको आप ला करके केमिस्ट की शॉप से आपको प्रेगनेंसी टेस्ट कार्ड बाय कर देना है। मतलब जैसे आप जाओगे तो क्या बोलोगे वहां पे, तो आप ये बोलना कि हमें प्रेगनेंसी टेस्ट कार्ड चाहिए या यूपीटी चाहिए या प्रेगनेंसी चेक करने वाली मशीन चाहिए, क्योंकि रूरल एरिया के लोग यही बोलते हैं कि हमें प्रेगनेंसी की जांच करने वाली मशीन दे दीजिए, है ना, जबकि उसका नाम यूपीटी रहता है, या प्रेगा न्यूज का कार्ड दे दो या प्रेगनेंसी टेस्ट कार्ड दे दो। अब मैंने इतने सारे कॉमन नाम बता दिए, आप लोग समझ गए होंगे कि हमें मेडिकल पे जाकर के क्या बोलना है। जनरली 50-60 रुपए की कार्ड आती है, मेडिकल वाला आपको दे देगा। और इस कार्ड को खरीदने के लिए आपको किसी भी डॉक्टर की परमिशन या पर्ची की जरूरत नहीं रहती है, तो आप कभी भी जाकर के खरीद के ला सकते हैं। बस आपको खरीदते टाइम ये ध्यान रखना है कि जो कार्ड आपने खरीदी है वो एक्सपायर नहीं होनी चाहिए, खुली हुई नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
अब आप लेके आ गए, फिर आपको कल सुबह मॉर्निंग में उठना है, जैसे उठते हैं तो तुरंत वाला यूरिन आपको ले लेना है और जहां गड्ढा बना रहता है उसको सिंपल जगह पे रख के तीन बूंद उसमें यूरिन का आपको डाल देना है। उसके बाद में पांच मिनट तक आपको उस कार्ड के पास ही खड़ा रहना है। उसमें दो लाइन आ रही तो पॉजिटिव है, एक लाइन आ रही तो नेगेटिव है। अब दो लाइन आपके सी पे भी आ रही, टी पे भी आ रही तो वैलिड है। मान लो सिर्फ सी पे लाइन आ रही तो उसको हम नेगेटिव बोलेंगे, टी पे कोई लाइन नहीं है। पर कभी कभी ऐसा होता है कि टी पे लाइन बन गई, सी पे लाइन नहीं है, तो वो कार्ड आपकी खराब है, यानी कि इनवैलिड है, वो गलत रिजल्ट बता रही। अगर आप में से किसी के भी साथ ऐसा रिजल्ट आता है तो फिर आपको दोबारा नया कार्ड लेके आना है दूसरी शॉप से, फिर उसको टेस्ट करना है। क्योंकि कभी-कभी अच्छी कंपनी के कार्ड भी इनवैलिड निकल जाती है, कभी वेदर से भी थोड़ा फर्क पड़ता है कि जैसे सर्दियों का मौसम है या फिर बारिश का मौसम है तो उसमें मॉइस्चर ज्यादा रहता है। टेस्ट तो किया पर वो इनवैलिड बता रही, तो कभी-कभी टेक्निकल डिफॉल्ट की वजह से भी ऐसा होता है। तो आपको नई केमिस्ट की शॉप पे जाना है दूसरे के पास में, वहां से कार्ड लेके आना है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि मान लो हमारे पास एक बॉक्स आया, आपने आज का ली तो हमने उसी में से दे दी, कल फिर लेना है तो उसी में से दे दी, तो कभी-कभी एक पूरा बॉक्स डिफॉल्ट कार्ड का आ जाता है, है ना। तो आपको इस तरह से तो प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेना है। अगर उसमें दो लाइन आ रही तो पॉजिटिव है, एक लाइन आ रही सी की तरफ आ रही, टी की तरफ कोई लाइन नहीं है तो वो नेगेटिव हो गया, ठीक है। ये तो आपको क्लियर हुआ होगा कि हम टेस्ट कैसे करते हैं, क्योंकि कई सारे लोगों को ये भी पता नहीं रहता है कि हम टेस्ट कब करें, कैसे करें, कौन सी कार्ड ले, क्या प्रोसीजर रहती है, है ना। तो इतना तो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब हमारा प्रेगनेंसी टेस्ट हो गया, हमें पता भी लग गया कि पॉजिटिव आ रहा है कि नेगेटिव आ रहा है। अब मान लो कई बार ऐसा होता है कि पीरियड मिस होने के पांच दिन बाद जांच की, पर टेस्ट तो हमारा क्लियर नेगेटिव आ रहा है, पर पेशेंट को प्रेगनेंसी के लक्षण पूरे पूरे आ रहे हैं। क्या क्या लक्षण आ रहे हैं? जैसे पेशेंट ब्रश करती है तो उस टाइम पे उल्टी जैसा मन हो रहा है, उबाक आ रहे हैं, इसके बाद में ब्रेस्ट में हल्का हल्का सा दर्द है, दिनों दिन वो ब्रेस्ट वाला जो पेन है वो बढ़ता जा रहा है आपका, बॉडी में बहुत ज्यादा कमजोरी सी फील हो रही है, चक्कर आने लग रहे हैं, या फिर आंखों के सामने अंधेरा छा रहा है। इसके बाद में कई सारी महिलाओं को गंदी गंदी स्मेल आने लगती है। इसके अलावा हमें नींद ज्यादा आने लगती है, किसी को नींद बिल्कुल नहीं आ रही है, किसी को इरिटेशन बहुत ज्यादा अपना आप ही इरिटेशन बढ़ रहा है, खाने का मन नहीं हो रहा, और किसी का बहुत ज्यादा बार बार खाना खाने का मन हो रहा। तो ये सारे जो लक्षण रहते हैं ये इंडिकेट करते हैं कि आपकी पेशेंट प्रेग्नेंट हो गई है। तो अगर मान लो आपने टेस्ट किया, वो नेगेटिव आ रहा है और प्रेगनेंसी के ये सारे लक्षण आ रहे हैं, तो फिर आपको दो दिन के बाद में दोबारा नई कार्ड लेके आना है, फिर से टेस्ट करना है। मान लो अगर वो टेस्ट कार्ड भी नेगेटिव आती है तो फिर आपको प्रेगनेंसी टेस्ट के पीछे नहीं पड़ना है, आपको सीरम बीटा एचसीजी टेस्ट करवा लेना है।
जो कि पैथोलॉजी में होता है, उसमें ब्लड देना पड़ता है, तो आप पेशेंट को लेके जाए साथ में और कोई भी अच्छे डॉक्टर से मिलके अपना serum beta HCG test recommend करवा ले, यानी कि आप डायरेक्ट जाके करवाओगे उससे बेहतर है कि कोई भी डॉक्टर से आप कंसल्ट करें, डॉक्टर आपको जो जो टेस्ट एडवाइस करेंगे वो आप करवा के लेके जाइए। क्योंकि कई बार क्या होता है पेशेंट बहुत ज्यादा एक्सपर्ट बनते हैं और वो सेल्फ टेस्ट करा के ले आते हैं, फिर डॉक्टर गुस्सा होते कि अरे आपको किसने बोला था ये टेस्ट कराने का, हम जो टेस्ट रिकमेंड करते वो करते, आप बहुत ज्यादा होशियार हो, ये हो, है ना, ऐसी कई सारी चीजें होती है। तो आप लोगों को एक्सपर्ट नहीं बनना है, डॉक्टर के पास में जाना है, उनको सारी आपकी कंडीशन बताना है, देन डॉक्टर आपको रिकमेंड करेंगे beta HCG, CBC, TSH, ultrasound, सारे टेस्ट करवा लीजिए, फिर डॉक्टर को रिपोर्ट ले जाकर के दिखाइए। क्योंकि 100 में से एक महिला का प्रेगनेंसी ऐसा होता है कि वो टेस्ट नेगेटिव बताता रहता है, फिर भी बच्चे की ग्रोथ होती रहती है। पर अगर लक्षण आ रहे तो हम ये चीज समझ सकते, पर अगर आपके पेशेंट को कोई भी सिम्टम्स नहीं है प्रेगनेंसी के और आपका टेस्ट भी एवरी टाइम नेगेटिव आ रहा है, तो फिर आपको घबराने की जरूरत नहीं है। बहुत ही रेयर केस में प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आता है, जिसके बाद भी प्रेगनेंसी होती है तो वो हम एडवांस टेस्ट के द्वारा पता लगा सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने ये जाना है कि प्रेगनेंसी टेस्ट कब करना चाहिए और प्रेगनेंसी के क्या लक्षण रहते हैं, कौन सा टेस्ट नेगेटिव रहता है, कौन सा पॉजिटिव रहता है, है ना। तो आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको सारी चीजें क्लियर कर पाई हूँ। धन्यवाद।